हेलो फ्रेंड, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आज हम आपके साथ एक छोटी सी recipe शेयर करने जा रहे हैं, chilli flakes कैसे बनाते हैं घर में। कई बार ऐसा होता है कि हमारे नियर बाय chilli flakes नहीं मिलते हैं और हमने काफ़ी सारी recipe में इन्हें यूज़ करना होता है। तो चलिए आज इसे हम घर पर ही बना लेते हैं, सिर्फ दो से तीन मिनट में ये बनकर रेडी हो जाते हैं। यहाँ पे हमने लाल मिर्ची ली है, ये हमारे पास होल लाल मिर्ची है साबुत वाली, ये मैंने ली है। ये ऐसे थोड़ी सी सीली होती है, इसको हम पहले रोस्ट कर लेते हैं। पहले हम एक कढ़ाई लेते हैं, उसके अंदर डाल लेंगे चिलीज़ को और इसे थोड़ा सा एक से दो मिनट रोस्ट कर लेंगे और इसे फिर ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हमने इसको बिल्कुल एक से दो बार चर्न करना है मिक्सी में डालकर, उससे ये अच्छे से इसके टुकड़े बन जाते हैं, बिल्कुल छोटे छोटे, बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना होता। देखिए ये हमारे रोस्ट हो चुके हैं, अब हम हमने इसे ठंडा भी कर लिया है। अब हम इसे ग्राइंडर में डाल लेंगे और फिर इसे थोड़ा सा पीस लेंगे। बस इसे मिक्सर में लगाकर एक से दो बार आपने चर्न करना है और इसे थोड़ा मोटा मोटा पीस लेना है। तो लीजिए ये हमारे chilli flakes बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें आपको दिखाते हैं निकाल कर। दो बार में मैंने ये सारे chilli flakes बना लिए हैं। ये मेरे पास 200 ग्राम लाल मिर्ची थी, तो ये हमारे chilli flakes बन गए। इन्हें आप स्टोर करके रख सकते हो, साल भर तक भी ये रह जाते हैं। आप इन्हें किसी एयर टाइट कंटेनर में डालिए और रख दीजिए और इसे आप फ्रिज में रखकर भी स्टोर कर सकते हो। तो लीजिए chilli flakes बनाने का बिल्कुल सिंपल और इजी वे है और दो मिनट में ये बनकर रेडी हो जाते हैं। आपको हमारी recipe कैसी लगी है आप हमें बताइएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम मिलते हैं किसी नई recipe के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।